दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तिक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दवा दे क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनस आइडियाज और नेनी जनकारी के वाल आपके नमस्कार दोस्तो प्यारे भाईयों और बैनों हर आदमी चाता है बिजनस करना आज की तारीक में बहुत से लोग ऐसे चंगर में फस जाते हैं कि बाद में पश्टाना पड़ता है मेरी बाद दियान से सुनो जिस चीज की आपको जानकारी है वो ही काम करना चाहिए पहले अपनी मार्केट बनाओ नफे नुकसान का नुमान लगाओ फिर मशीन खरीदो अगर बिना सोचे समझे किसी भी काम में हाथ दालोगी तो जिन्दगी वर पश्टाने के इलावा बिजनस कर सकते हैं हमारा अदेशिये आपको नए बिजनस आइडियस के बारे में जानकारी देना है ना कि आपका नुकसान पहुचाना हम उन सभी बेरोजगार की मदद करना चाहते हैं जिनके पास कोई रोजगार नहीं है तो चलो मुद्दे की बात पे आते हैं आज की हम के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे इस से बनने वाले प्रोडक्ट की मार्केटिंग में के बारे में बताएंगे दोस्तो आज हमारे देश में बेरोजगारी बहुत बढ़ रही है दोस्तो हमारी कोशिश यही है कि हमारे देश का हर नौजवान चाहे बेरोजगार यूवक मही लाएं पुरेश अपना खुद का बिजनस लगाकर अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सकें तो आए दोस्तो सबसे पहले हम नोटबुक बनने की प्रकिरिया देखते हैं तो यह प्रकिरिया तीन स्ट्रेश में होती है जो तीन अलग-अलग मशीनों में किया जाता है सबसे पहले इसमें निटिंग मशीन का परियोग होता है पहले पेज को प्रिंटिंग कवर के साथ निटिंग मशीन में रखकर स्टैपल करते हैं अब manual machine में इसे आप हाथ से या पैर से इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें range के मताबिक कई variety आती है knitting machine में manual semi-automatic, automatic machine भी आती है सबसे पहले हम page raw material लेते हैं जिसको ruled paper कहते हैं जिस पर पहले से ही lime खीची रहती है paper में भी कई variety आती है ये core paper के रूप में भी आती है इसमें तीन lime भी खीची होती है दोस्तो इस page की कीमत 40 से लेकर 60 रुपे तक होती है notebook को pin से staple करने के बाद हम दूसरे step में हम edge squaring machine का परियोग करते हैं इस machine की कीमत की मदद से हम notebook के edge को एक नए finishing देते हैं दोस्तो इस machine की मदद से हम एक साथ 8 notebook के edge square कर सकते हैं आपको सिरफ notebook को एकठा कर इस machine में रखना होता है ये machine अपने आप notebook के edge को square में बदल देती है आप इस machine को घरेलू electricity से भी चला सकते हैं दोस्तो notebook बनाने की तीसरी और आखरी प्रकिरया notebook cutting machine के माद्यम से किया जाता है इंडिये machine भी घरेलू electricity से चल जाती है सबसे पहले हम notebook को एकठा करके इस machine में रखते हैं cutting machine में notebook की cutting के लिए एक red line बनी होती है उसी line के मुताबिक हमें notebook रखनी होती है दोस्तो आप इस machine से notebook को एक सार काट सकते हैं आप एक मिनट में 32 notebook त्यार कर सकते हैं इन तीनों machine के rate आपको screen पे दिये गए number से मिल जाएगा आप इनसे machine लेकर अपना business शुरू कर सकते हैं और अगर बात आती है raw material की तो वो आपको अपनी city से असानी से मिल जाएगे लेकिन अगर आप अपनी city से नहीं लेना चाहते हैं तो आपको जो screen पे दिये गए number थे इनसे आप raw material भी ले सकते हैं आप जिनसे machine लेंगे वो engineer भी provide करते हैं उनसे machine के training ले सकते हैं मूझा कि सस्मीन कायओ प्रेंस लेया यदाउप भी केनि से और आप आप जापको जापको जापे पासो और मेंगे दिन लेकिन हमें झाल झाल जिसमें पहला रूल पेपर होता है जिसमें पहले से ही लाइन खीची होती है दोस्तो ये विबिन परकार की क्वालिटी के हिसाब से मार्केट में मिलता है जिनकी कीमत 40 रुपे से लेकर 60 रुपे केजी तक होती है दोस्तो दूसरा रौ माटीरियल नोटबुक कवर होता है जो की विभिन परकार की क्वालिटी के हसाब से मिलता है इसकी कीमत 80 पैसे से 1 रुपे 20 पैसे तक होती है दीसरा रौ मिटीरियल तार होता है जो की नोटबुक में स्टैपल करने के काम आता है एक दिन में आप 8000 नोटबुक त्यार कर सकते हैं दोस्तों अब बात करते हैं कि नोटबुक की मार्केटिंग कैसे करें नोटबुक को बेचने के लिए आप अपने नसदी की मार्कीट की होल सेलर या स्टेशनरी शॉप से संपर कर सकते हैं या फिर आप नोटबुक इंडिया मार्ट साइट पर भी बेच सकते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही उमीद करते हैं कि आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को ज़रूर मिला हुगा धन्यवाद